सटीक जानकारी के लिए दैनिक जाग्रति चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।
नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल दैनिक जाग्रति पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से आप जानेंगे कि मध्य प्रदेश एमएड प्रवेश परीक्षा के लिए शैक्षणिक योग्यता और इसकी प्रवेश प्रक्रिया क्या है। इस परीक्षा का आयोजन एमपी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा किया जाता है। यह वीडियो उन दोस्तों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है जो इस प्रवेश परीक्षा में शामिल होने की इच्छा रखते हैं, लेकिन किन्हीं कारणों से असमंजस में रहते हैं कि इसके लिए शैक्षणिक योग्यता क्या चाहिए और इसकी प्रवेश प्रक्रिया क्या है। दोस्तों, एम एड प्रवेश परीक्षा पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी कि national council of teacher education के रेगुलेशन 2014 में निर्धारित मानकों एवं मानदंडों के अनुसार एमएड पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए कुछ शर्तें पूर्ण करना आवश्यक है। उन्हीं शर्तों में से प्रमुख शर्त है इसके लिए शैक्षणिक योग्यता क्या चाहिए। मध्य प्रदेश एमएड पाठ्यक्रम के लिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से न्यूनतम 50% अंकों के अथवा समकक्ष ग्रेड के साथ बीएड यानी bachelor of education, BA BEd यानी bachelor of art in education, BSc BEd यानी bachelor of science bachelor of education और बीएलएड यानी बैचलर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन अथवा DElEd diploma in elementary education के साथ स्नातक उपाधि उत्तीर्ण आवेदक प्रवेश परीक्षा के लिए पात्र हैं। और दोस्तों, यहाँ पर ध्यान देने की बात आपके लिए यह है कि दोनों में न्यूनतम 50% अंक अनिवार्य हैं और यहाँ पर आरक्षितों के लिए योग्यता अंकों में 5% की छूट भी दी गई है। तो इस शैक्षणिक योग्यता के साथ इच्छुक अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। अब बात आती है प्रवेश प्रक्रिया की। एमपी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा जब भी विज्ञप्ति जारी होती है के अनुरूप ऑनलाइन आवेदन और पंजीकरण किया जाना आवश्यक होगा। नंबर दो, ऑनलाइन आवेदन पंजीकृत करने के साथ ही आवेदक को संबंधित पाठ्यक्रम यानी एमएड की प्रवेश प्रक्रिया के लिए निर्धारित हेल्प सेंटर जो कि चयनित शासकीय महाविद्यालय एवं विश्वविद्यालय हैं में दस्तावेजों के ऑनलाइन सत्यापन हेतु निर्धारित अंतिम तिथि तक स्वयं उपस्थित होकर आवेदन में प्रस्तुत जानकारियों का मूल दस्तावेजों से सत्यापन करना होगा। सत्यापन करवा चुके आवेदकों को ही एमएड पाठ्यक्रम में प्रवेश परीक्षा एवं आगामी प्रक्रियाओं में शामिल किया जाएगा और यदि कोई नहीं करवा पाता है तो उसको शामिल नहीं किया जाएगा और उसके लिए उम्मीदवार खुद जिम्मेवार होंगे। नंबर तीन, दस्तावेज स्थापित करा चुके आवेदक एमपी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा निर्धारित तिथि पर आयोजित प्रवेश परीक्षा में सम्मिलित होंगे। प्रवेश परीक्षा के प्राप्त अंक एवं एमएड हेतु वांछित अन्य प्राप्त अंकों के आधार पर मेरिट सूची तैयार की जाएगी। चार, प्रक्रिया के अंतर्गत मेरिट सूची के ऑनलाइन प्रकाशन उपरांत आवेदकों को प्रवेश के लिए काउंसलिंग में शामिल होने के लिए एमपी ऑनलाइन की Website पर निर्धारित तिथि में पोर्टल शुल्क जमा कराते हुए पंजीकरण एवं महाविद्यालयों की वरीयता व्यक्त करनी होगी। प्रत्येक एमएड पाठ्यक्रम के महाविद्यालय के लिए विभिन्न श्रेणियों में लोअर कट ऑफ की जानकारी के साथ सीट आवंटन पत्र यानी कि सीट अलॉटमेंट लेटर जारी किए जाएंगे। नंबर छह, आवंटित महाविद्यालयों में प्रवेश के लिए आवेदकों को आवंटित महाविद्यालयों के लिए निर्धारित हेल्प सेंटर में उपस्थित होना होगा। मूल स्थानांतरण प्रमाण पत्र यानी कि ओरिजिनल टीसी यथास्थिति माइग्रेशन सर्टिफिकेट के साथ प्रवेश एवं शुल्क विनियामक समिति द्वारा आवंटित महाविद्यालय हेतु निर्धारित प्रवेश शुल्क का डिमांड ड्राफ्ट आवंटित यानी प्रेषित संबंधित महाविद्यालय के नाम बनाकर शासकीय संबंध हेल्प सेंटर में जमा कराने के पश्चात ही आवेदक के प्रवेश की प्रक्रिया पूरी मानी जाएगी। दोस्तों, यहाँ पर प्रवेश परीक्षा प्रक्रिया का सीधा सा अर्थ है, आपको ऑनलाइन प्रवेश परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर निर्मित मेरिट सूची और आवेदकों द्वारा व्यक्त वरीयताओं के अनुसार गुणानुक्रम से एमएड पाठ्यक्रम में निर्धारित काउंसलिंग प्रक्रिया के माध्यम से ही प्रवेश होंगे। तो आशा है कि आप एमएड की शैक्षणिक योग्यता और इसकी प्रवेश प्रक्रिया को समझ गए होंगे। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे, जानकारी अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर कीजिए ताकि ये अधिक से अधिक दोस्तों तक पहुंचे और वो भी इस जानकारी से अवगत हों। और यदि आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी से निवेदन है, आगे आने वाले करियर से संबंधित वीडियो प्राप्त करने के लिए आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी Website दैनिक जाग्रति को भी लॉग इन कर सकते हैं और अच्छे से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में एक और करियर की नई जानकारी के साथ हम उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।